नमस्कार, स्वागत है आपका स्पेशल डे में। आज यानी 7 दिसंबर को देश भर में आर्म्स फोर्स फ्लैग डे मनाया जा रहा है। इस दिन हम अपने उन वीर शहीदों को स्मरण करते हैं जिन्होंने देश के लिए बलिदान दिया। इस दिन हम इस ध्वज को बड़े ही गर्व के साथ अपने हृदय से लगाते हैं। यह ध्वज हमें उनके देश के प्रति त्याग और समर्पण की याद दिलाता है, साथ ही हमें उनके बच्चों का ख्याल रखने का भी संकल्प दिलाता है। सशस्त्र सेना झंडा दिवस कोष पुरुष सैनिकों और विकलांग सैनिकों के कल्याण के लिए काम करता है। इस साल रक्षा मंत्रालय ने सशस्त्र झंडा दिवस को मनाया है। ये दिवस शौर्य और गौरव के दिन के रूप में मनाया जाता है। रक्षा मंत्री rajnath singh ने सशस्त्र सेना झंडा दिवस के मौके पर लोगों से स्वेच्छा से योगदान करने की अपील की। यह दिवस हर साल उन्नीस सौ उनचास से 7 दिसंबर को मनाया जाता है। यह दिवस देश की सीमाओं की रक्षा और अन्य राष्ट्रीय दायित्वों के दौरान वीरता से लड़ते हुए शहीद होने वाले सैनिकों की याद दिलाता है। इस खास मौके पर क्या कुछ कहा देश के रक्षा मंत्री rajnath singh ने, आइए सुनाते हैं।
प्रत्येक वर्ष 7 दिसंबर को सशस्त्र सेना झंडा दिवस हमारे सैनिकों, शहीदों, वीर नारियों और उनके आश्रितों को उनके बहुमूल्य योगदान के लिए एक सम्मान दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस वर्ष पूरे दिसंबर माह को केंद्र, राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों के द्वारा सैनिक बोर्ड के माध्यम से पूरे देश में गौरव माह के रूप में मनाया जाएगा। आज़ादी से लेकर आज तक हमारा देश कई चुनौतियों का सामना करता आया है, चाहे वह भारत की अखंडता और संप्रभुता की रक्षा के लिए लड़े गए युद्धों में जीत हासिल करनी हो या सीमा पार से हो रही आतंकी गतिविधियों का मुकाबला करना हो। हमारी सशस्त्र सेनाओं ने बहुत मुस्तैदी से चुनौतियों का सामना किया है।
फिलहाल स्पेशल डे में बस इतना ही। नमस्कार।